हेलो फ्रेंड्स, मैं दीप्ति Gardening with Dipti में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही बढ़िया प्लांट जिसका नाम है गंधराज। इस प्लांट का नाम गंधराज क्यों हुआ, इस प्लांट को सॉइल कैसा चाहिए, कैसा मिट्टी इसको पसंद है, कैसा लोकेशन इसको पसंद है, कैसे हमें इस प्लांट में वाटरिंग करना होगा, फर्टिलाइज़र क्या क्या चाहिए, इस प्लांट में कलियां कैसे बनेंगे और कलियां गिरेंगे कैसे नहीं, बहुत सारे फूल कैसे खिलेंगे और इसका जो पत्तियों का समस्या होता है वो कैसे दूर होगा, घना कैसे बनेगा, बुशी कैसे होगा ये प्लांट, ऐसे बहुत सारी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अगर आपने मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं की है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि मैं new वीडियोस लाती रहूँगी और मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं दोस्तों। इस प्लांट का नाम गंधराज इसलिए हुआ क्योंकि इसका जो फ्लावर्स खिलते हैं दोस्तों, बहुत ही बड़ा बड़ा फ्लावर आता है इस प्लांट में और गुलाब की तरह ही साइज़ इसका फूल का रहता है और बहुत खुशबू होता है दोस्तों। अगर आप कोई खुशबूदार प्लांट अपने गार्डन में शामिल करना चाहते हैं तो ये नंबर वन में है दोस्तों ये प्लांट। और इस प्लांट में आप एक बार फूल लाने के बाद आप देखेंगे छः दिन या सात दिन तक इसका फूल खिलता रहेगा। आप जितने बार भी क्रॉस करेंगे इस प्लांट के साइड से आपको खुशबू ही खुशबू महसूस होगा। अगर आप अपने गार्डन में ऐसे ही तीन चार प्लांट तीन चार कोने में रख देंगे तो हमेशा इसका खुशबू आता ही रहेगा दोस्तों। ये इसीलिए इसका जो गंध है इस इसलिए हम इस प्लांट को गंधराज बोलते हैं दोस्तों। बट इस प्लांट में एक ऐसा भी चीज़ है दोस्तों, ये एक बहुत ही हैवी फीडर प्लांट है, हाई मेंटेनेंस प्लांट है। इसको अच्छे से मेंटेन करना होगा और हमें टाइम टू टाइम इस पर खाद भी डालना होगा ताकि ये प्लांट जो है अच्छे से ग्रो करेगा और इसमें फ्लावर्स भी खिलते रहेंगे दोस्तों। तो चलिए पहले इसके सॉइल के बारे में बात करते हैं। तो सॉइल इसके लिए जो हम लेंगे, एक हिस्सा गार्डन सॉइल, एक हिस्सा कोकोपीट, एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट लेंगे। अगर आप चाहेंगे तो अच्छे से इसमें एक हिस्सा सैंड भी ऐड कीजिए दोस्तों। सॉइल पूरा बुरबुरी होना चाहिए, सॉइल पूरा सॉफ्ट होना चाहिए, इसका पीएच लेवल भी मेंटेन होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो सॉइल कहाँ का कैसा रहता है हम तो हमेशा चेक नहीं कर सकते, जो कि हम प्लांट्स को लगाते हैं रहते हैं तो हमें थोड़ा सा अंदाज़ा रहता है। और अच्छे से सॉइल के लिए हम यहाँ पर मतलब सॉइल में जो पीएच लेवल मेंटेन करने के लिए हम यहाँ पर फिटकरी ले सकते हैं दोस्तों। एक चम्मच फिटकरी को आप जब सॉइल बनाएंगे तब डाल दीजिए, या फिर दो चम्मच भी आप अपने एक चम्मच जो डालेंगे एक फीट के गमले में और दो चम्मच डाल सकते हैं आप दो फीट के गमले में दोस्तों। थोड़ा ज़्यादा भी होगा तो कोई नुकसान नहीं होगा। और जो सॉइल होगा दोस्तों, आप जो सॉइल लेंगे उसमें डाल देंगे दोस्तों। यहाँ पर मैंने एक हिस्सा गार्डन सॉइल, एक हिस्सा कोकोपीट और एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट ली हूँ और थोड़ा सा इसमें आ, मैंने ये जो फिटकरी है, दो चम्मच के करीबन मैंने डाली हूँ और इसमें फंजीसाइड भी मैंने ऐड करूँगी। दोस्तों, यहाँ पर मैंने एंटीफंगल प्रॉपर्टीज़ जो है चारकोल में, इसलिए मैंने चारकोल भी डाली हूँ और इसमें क्या होगा दोस्तों, जो सॉइल का फंगस तो नहीं लगेगा, एरिएशन भी बना रहेगा ताकि प्लांट में ऑक्सीजन भी अच्छे से प्रोवाइड होता रहेगा प्लांट्स का रूट पर, तो प्लांट जो है हमारा अच्छे से ग्रो करेगा। तो सॉइल इसके लिए हम ऐसे लेंगे। और दोस्तों इस प्लांट पर हम जब इसका सॉइल प्रिपेयर करेंगे तब हम इसमें बोन मिल भी, बोन मिल भी डाल सकते हैं, इसमें हम पोटास भी थोड़ा सा डाल सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये एक हैवी फीडर प्लांट है। पर मैं अब ऐसे ही इसमें इस प्लांट को तैयार करूँगी और इसके बाद जो पानी में डालूँगी दोस्तों, फर्स्ट वाटरिंग के बाद जो सेकंड वाटरिंग या थर्ड वाटरिंग करूँगी 10-15 दिन के अंदर मैं इसमें फर्टिलाइज़र वगैरह, पोटास हो गया या फिर एनपीके का कोई भी फर्टिलाइज़र इसमें डालूँगी दोस्तों। और इसका अगर हम लोकेशन की बात करेंगे तो सुबह का धूप इसको चाहिए दोस्तों, एक डेढ़ घंटा या फिर तीन चार घंटा का धूप भी हम इस प्लांट को दे सकते हैं। पर ज़्यादा धूप से इस प्लांट को क्या होता है दोस्तों, इसका जो कलियाँ हैं वो गिर जाते हैं और फूल भी ज़्यादा दिन तक टिक कर नहीं रहते हैं। दो दिन में ही इसका फूल मुरझा जाता है और तीन चार दिन के अंदर इसका जो फूल का कंडीशन कुछ इस तरीके से हो जाता है दोस्तों। अगर हम इसको छाया में रखेंगे, मतलब पूरा ब्राइट एरिया पर, तो इसका जो फूल है छः सात दिन तक रहेगा और हमें खुशबू भी देता रहेगा दोस्तों। ये बहुत ही छोटा प्लांट है, थोड़ा सा छोटा था जब मैं नर्सरी से लाई थी और इसका प्राइस वन फिफ्टी रुपीज़ हुआ था। अब मैं इसको आ, मतलब एक एक फिट से थोड़ा सा कम वाला प्लांटर में लगाऊँगी और बड़ा होने के बाद मैं इसको बड़े प्लांटर में चेंज मतलब शिफ्ट करूँगी दोस्तों। पर इसके लिए हमें बड़ा प्लांटर लेना चाहिए, मिनिमम बीस इंच या फिर दो फीट का प्लांटर में हम इसको लगा सकते हैं। अच्छे से ये प्लांट जो है ग्रो करेगा और हमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से देगा दोस्तों। अब हम बात करेंगे इसका वाटरिंग के बारे में। तो वाटर इसको आ, ऐसा चाहिए दोस्तों जैसे कि बहुत ओवर वाटरिंग से इसका जो कलियां हैं वो गिर जाते हैं दोस्तों। तो इसे हम ध्यान से पानी देंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं देंगे। अंडर वाटरिंग भी नहीं करेंगे दोस्तों। अंडर वाटरिंग से भी ये जो इसका जो पत्ते हैं नीचे से गिरना शुरू हो जाते हैं या उनका पीला पड़ना शुरू हो जाता है और फूल तब भी हमारा प्लांट का जो फूल है वो लंबा समय तक टिका नहीं रहता है और कलियाँ भी गिर जाता है दोस्तों। तो हम इसको सॉइल को चेक करेंगे और हर अल्टरनेट अगर हम थोड़ा सा ड्राई वाला एरिया पे रखेंगे, धूप वाले एरिया पे रखेंगे तो अल्टरनेट डे पे दे सकते हैं या फिर दो तीन दिन में भी हम इसको पानी दे सकते हैं दोस्तों।
ये प्लांट जो है दोस्तों एक ह्यूमिड लवर प्लांट है तो जहाँ पर अच्छा ह्यूमिडिटी होगा वहाँ पर हम इस प्लांट को रखेंगे और अच्छा हवादार जगह पर रखेंगे ताकि हवा भी इस प्लांट को अच्छे से चाहिए, ह्यूमिडिटी भी चाहिए। तो प्लांट के पास अगर हम पानी रखेंगे आ, कोई भी बाल्टी में या फिर किसी भी कटोरी में हम पानी रखेंगे तो इसको ह्यूमिडिटी मिलता रहेगा और मॉइस्चर भी इस प्लांट को मिलता रहेगा और हमारा ये जो प्लांट है अच्छे से ग्रो भी करता रहेगा दोस्तों। इस प्लांट को अगर फर्टिलाइज़र की मैं बात करूँ तो आप सॉइल में दोस्तों जब वर्मी कंपोस्ट को लेते हैं तब आप काउडंग का जो पाउडर है, गोबर की खाद हम जिसे बोलते हैं, वो भी आप ले सकते हैं दोस्तों। और एक हिस्सा अगर आप खाद ले रहे हैं तो उसमें आधा गोबर का खाद और आधा काउडंग का जो पाउडर है वो भी ले सकते हैं। और क्योंकि इस प्लांट को नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा पसंद है तो गोबर की खाद से इसको नाइट्रोजन मिलता रहेगा। और हर 10 से 15 दिन के बीच में आप इसे जो लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिए दोस्तों, और वो भी ऑर्गेनिक दीजिए। गोबर की खाद से ही आप लिक्विड का फर्टिलाइज़र बनाइए और थोड़ा सा गोबर का खाद लीजिए, दो मुट्ठी के करीबन गोबर का खाद लीजिए, उसको 24 घंटा भिगो कर रख दीजिए और उसमें पानी मिक्स कर करके इस प्लांट को दे दीजिए। और इस प्लांट में आप स्प्रिंकल कभी भी मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि प्लांट को मतलब वाटर से अगर हम नहलाएंगे या फिर स्प्रिंकल करेंगे तो ये वाला प्लांट जो है इसको बिल्कुल नहीं पसंद है और फंगस भी लग जाते हैं। इसका जो पत्तियाँ हैं उसमें काले काले मतलब जो स्पॉट हो जाते हैं दोस्तों, इसलिए इसको स्प्रिंकल कभी भी मत कीजिए। और ओवर वाटरिंग के वजह से या अंडर वाटरिंग के वजह से इसका जो पत्तियों का कलर है वो थोड़ा सा डल सा हो जाता है और लाइट ग्रीन कलर का होता है। उसमें क्या होता है आ, आपको पता चल जाएगा कि इसको फर्टिलाइज़र चाहिए। ये एक हैवी फीडर प्लांट है, इसीलिए हर 10 से 15 दिन के बीच में हमें इसको कोई ना कोई फर्टिलाइज़र देना ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप केमिकल फर्टिलाइज़र देना भी चाहेंगे तो दे सकते हैं। पोटाश आप हर 15 दिन में भी इस प्लांट को, अगर आपका एक फीट का गमला है तो आधा चम्मच से एक चम्मच के करीबन, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा दीजिए और एक चम्मच से थोड़ा सा कम पोटाश आप डाल सकते हैं दोस्तों। पर इसका जो गमला का चारों तरफ आप डालेंगे, प्लांट के चारों तरफ आप नहीं डालेंगे, ऐसे साइड में आप डालेंगे दोस्तों। और कुड़ाई भी हमें मिट्टी को करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। और इस प्लांट को अगर आप घना या बुशी बनाना चाहेंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर कटिंग किया था मैंने, तो कटिंग की वजह से यहाँ से दो स्टेम निकले हैं और यहाँ पर अभी कलियाँ भी आ रहे हैं दोस्तों। आप अच्छे से देखिए कलियाँ आ रहे हैं, तो इसमें भी आ रहे हैं और ग्रोथ भी हो रहा है दोस्तों। और यहाँ पर फूल भी खिला था दोस्तों। तो इस तरीके से आप कटिंग थोड़ा सा थोड़ा कीजिए और पिंचिंग भी कर सकते हैं दोस्तों। और प्लांट जो है आपका घना भी होगा और बुशी भी बनता रहेगा और जहाँ पर न्यू ब्रांचेस आएंगे वहाँ पर कलियाँ भी आएंगी, फूल भी खिलेंगे दोस्तों।
और इस प्लांट को आप नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए, फंजीसाइड का स्प्रे करते रहिए दोस्तों, और हर दस दिन में या फिर हफ़्ते में या फिर पंद्रह दिन में भी आप कर सकते हैं, पर उससे ज़्यादा लेट मत कीजिए ताकि प्लांट में कोई फंगस वगैरह नहीं लगेगा। उसका जो रूट है आप बीच बीच में इसमें राख डालते रहिए दोस्तों, एक महीने में एक मुट्ठी का राख इसके साइड में डाल दीजिए ताकि उसमें भी आयरन, मैग्नीशियम ऐसे बहुत सारे जो है चीज़ें हैं जिसके वजह से प्लांट हमारा अच्छे से ग्रो भी करेगा। और दोस्तों आप अगर सॉइल में कोई भी जैसे कि बोन मिल हो या फिर सुपर फॉस्फेट हो या फिर कोई भी चीज़ नहीं डालना चाहते हैं तो वो लिक्विड में भी आप लिक्विड बनाकर उसका प्लांट पर डाल सकते हैं दोस्तों। सॉइल में डालने से कभी-कभी क्या होता है, अगर धूप ठीक से उसका जो रूम सॉइल को नहीं मिलेगा तो सॉइल में फंगस लगने का चांसेस रहता है। तो इसीलिए हम अगर लिक्विड के खाद डालेंगे तो सॉइल में फंगस भी लगने का चांसेस कम हो जाएगा दोस्तों। और कभी-कभी आप कुछ भी नहीं मिलेगा तो हल्दी का पाउडर भी एक चम्मच लेकर पानी में मिलाकर अच्छे से डाल सकते हैं, कोई हार्म भी मतलब प्लांट का नहीं होगा दोस्तों। तो आज जो मैं प्लांटर ले रही हूँ दोस्तों वो ये प्लांटर है और इसमें मेरा चार होल भी है और इसमें आ, मैंने जो सॉइल ली हूँ वो आपको बता चुकी हूँ, ये वाला सॉइल है और थोड़ा सा मैंने फंजीसाइड भी इसमें ऐड करूँगी, साफ का फंजीसाइड। अब मैं अच्छे से मिक्स करके प्लांट को लगा दूँगी दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, अब मैंने इस प्लांट को निकाल चुकी हूँ और इसका नीचे का भी कुछ सॉइल को मैंने निकाल चुकी हूँ। अब मैंने ऐसे ही इस प्लांट को लगा दूँगी और नीचे का जो मैंने प्लांट निकाली रूट्स जो है नई मिट्टी में अच्छे से लग जाएंगे दोस्तों। आप इस इसमें सरसों का जो पाउडर होता है, सरसों का खली का जो पाउडर होता है उसको भी आप लिक्विड फॉर्म में डाल सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छा काम करेगा, वो भी ऑर्गेनिक ही है। या फिर आप इसके साइड में थोड़ा थोड़ा भी डाल सकते हैं पंद्रह दिन में या फिर बीस दिन में। बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है दोस्तों, बहुत सारे फूल भी खिलेंगे। और आप अगर इस प्लांट से new प्लांट बनाना चाहते हैं तो इसको कटिंग से आप लगाइए। रेनी टाइम में अगर आप इसका कटिंग लगाएंगे तो दोस्तों बहुत ही जल्दी जो हंड्रेड परसेंट आपका प्लांट जो है ग्रो वो ग्रो करने लगेगा दोस्तों और प्लांट आपका एक नया प्लांट रेडी हो जाएगा दोस्तों। कटिंग से ये इजीली प्रोपोगेट होता है, बट रेनी टाइम में आप लगाएंगे तो वो होने का चांसेस ज़्यादा रहता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मेरा ये प्लांट जो है अच्छे से लग चुकी है। अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी और जो पानी डालूंगी उसमें थोड़ा सा मैंने फंजीसाइड को मिक्स करूंगी साफ का ही, और इसमें पानी डाल। ये देखिए दोस्तों, और मुझे लगता है जितना भी जानकारी देना चाहिए था इस प्लांट के बारे में तो मैंने सारा कुछ बता चुकी हूँ। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।